दोस्तों, इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश बोर्ड की कक्षा दसवीं की जनरल इंग्लिश टेक्स्ट बुक के लेसन वन के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बैंक को सॉल्व करेंगे।
तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, light the lamp of thy love is a simple prayer written by. तो इस कविता को light the lamp of thy love जिसका नाम है, किसने लिखा है? तो सिंपल सा आंसर है यहाँ पे रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने ही इसको लिखा है। ये हो गया हमारा पहले का आंसर। दूसरा का दूसरा सवाल बोल रहा है what is the antonym of senior. तो सीनियर का अपोजिट क्या है, उसका विलोम क्या है? तो यहाँ पे सीनियर का विलोम हो जाएगा जूनियर, है ना। उसके बाद फिर तीसरे नंबर पे चलते हैं, the time of the day when light first appears. दिन का ऐसा समय जिस आ, समय पे प्रकाश सबसे पहले पहुंचता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं भोर हिंदी में, है ना। तो हिंदी में भोर बोलते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं dawn, D A W N. इस नाम का एक अखबार भी आता है और एक गाड़ी भी आई थी सी डी डॉन करके। तो ये हो गया भोर, D A W N, dawn. फिर आगे चलते हैं, what is the prefix of healthy. Healthy का प्रीफिक्स यहाँ पे हमको मिल जाएगा सी ऑप्शन में अनहेल्दी, प्रीफिक्स यानी जो पहले जुड़ते हैं। उसके बाद फिर to change something in something different mean, यहाँ पे बोल रहा है परिवर्तन। परिवर्तन शब्द कौन सा, आ, परिवर्तन का अर्थ कौन सा शब्द दे रहा है? तो यहाँ पे दे रहा है ट्रांसम्यूट। ट्रांसम्यूट का मतलब होता है कि किसी चीज में बदलाव लाना, to to change something in something different, है ना, बदलाव लाना मतलब ट्रांसम्यूट। फिर choose the correct opposite word of the word external. External का अपोजिट क्या है? एक्सटर्नल का मतलब होता है बाहरी, है ना, बाहर का। तो इसका अपोजिट क्या होगा? अंदर का, यानी आंतरिक। और आंतरिक को इंग्लिश में बोलते हैं इंटरनल। तो एक्सटर्नल का उल्टा इंटरनल। फिर सातवां, a force that causes bad things to happen. एक ऐसा बल जो गलत चीजें करवाता है तो उसको क्या कहेंगे इंग्लिश में? एविल कहेंगे, है ना, एविल या evil. So a force that causes bad things to happen, give one word, इसका आंसर है एविल। नेक्स्ट है choose the correct meaning of disciple. Disciple का मतलब होता है शिष्य, है ना। भारत देश में बहुत सारे शिष्य हुए हैं। डिसाइपल का मतलब होता है शिष्य। अब यहाँ पे चार ऑप्शन है, उसमें से देखते हैं क्या सही अर्थ रहेगा। सबसे पहले लिखा है स्पिरिट ऑफ अ पर्सन, यानी किसी व्यक्ति की आत्मा। तीसरे नंबर सी नंबर पे लिखा है इंट्रेंसिंग और रिसरेक्टिंग, ये मैच नहीं खा रहे। फिर दो बचा है option B, a person who believe in and follows the teaching of a religious person, यानी किसी धार्मिक व्यक्ति, किसी धार्मिक गुरु को जो मानता है, उनके शिक्षा को फॉलो करता है, उसको हम बोलते हैं शिष्य। तो हमारा जो ऑप्शन बी है ये करेक्ट है। डिसाइपल का मतलब होता है अ पर्सन who believes, और जो भी लिखा है ऑप्शन बी में। अब चलते हैं नौवें नंबर के ऊपर, what is the prefix of finite. तो फाइनाइट का प्रीफिक्स यानी फाइनाइट में शुरू में जोड़ देंगे हम इनफाइनाइट, इन जोड़ देंगे तो बन जाएगा इनफाइनाइट। और उसके अलावा जितने भी चीज़ें लिखी हैं वो बिल्कुल भी आ, आ, मैच नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमारा हो गया इनफाइनाइट, ऑप्शन सी। फिर दसवां नंबर है the radiant grace of God illuminating the poet's life mean. तो जब आप बुक खोल के ग्लॉसरी चेक करेंगे तो वहां पे आपको आंसर मिलेगा इस चीज का कि the radiant grace of God illuminating the poet's life का मतलब है लाइट दाई रिसरेक्टिंग लैम्प। तो आपको ग्लॉसरी जाके चेक करनी है वहां पे बुक के अंदर। ग्यारहवां नंबर है choose the correct meaning of the word thy. Thy का मतलब क्या होता है? दाई का मतलब होता है तुम्हारा या तुम्हारी, है ना। दाई का मतलब तुम्हारा या तुम्हारी। तो यहाँ पे ऑप्शन जो डी है ये हमारा करेक्ट है। दाई मतलब तुम्हारा और योर मतलब भी होता है तुम्हारा। दाई एक पुराना वर्ड है जो यूज होता था, लेकिन अभी दाई की जगह यूज करते हम योर। सो दाई का अर्थ हो गया योर। आगे चलते हैं बारहवां number, what is the meaning of sleep. Sleep का अर्थ क्या है? तो यहाँ पर अगली, सूटेड, ये सब चीजें आ, सही नहीं है, है ना। सो यहाँ पे सही क्या है? स्लम्बर। स्लम्बर का मतलब होता है नींद, स्लीप। अब आगे चलते हैं तेरहवां, the five senses eyes, ears, nose, tongue and skin means. तो ये जो हमारे पांच ज्ञानेंद्र ज्ञानेंद्रियां हैं, eyes, ear, nose, tongue and skin, हमारे जो पांचों ज्ञानेंद्रियां हैं, ये इनका मतलब इनको हम बोलते हैं आ, क्या बोलते हैं इनको? तो ऑप्शन इसका सही है सेंस लैम्प्स। ये हमारे सेंस लैम्प्स है, यानी ज्ञानेंद्रियां हैं। इंग्लिश में इसको हम सेंस लैम्प्स बोलेंगे।
फिर फोर्टीन्थ नंबर पे आते हैं, choose the correct meaning of the word thine. तो यहाँ पे दाइन का मतलब ही होता है तुम्हारा, केस दूसरा होता है। सो यहाँ पे योर्स, our, you, your, ये सब चीजें नहीं, योर्स। आप ग्लॉसरी जब चेक करेंगे तो वहां पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे थोड़ा क्लियर कर लेते हैं। दाई यानी योर, इसको थोड़ा और अच्छे से लिखते हैं। दाई का मतलब your, Y O U R, और दाइन का मतलब होता है yours, Y O U R S. तो इसमें थोड़ा कंफ्यूजन ना हो तो ये चीज़ थोड़ी ध्यान में रखने वाली बात है ये। What is the meaning of soul, पंद्रहवां number पे है। What is the meaning of soul. Soul का मतलब क्या होता है? मतलब आत्मा। ऑप्शन सी आ, लिखा है evil spirit of a person, यानी बुरी आत्मा। ऑप्शन बी में लिखा है स्पिरिट ऑफ ए पर्सन, यानी किसी व्यक्ति की आत्मा। ए पे लिखा है इग्नोरेंस यानी अज्ञान, और डी में लिखा है फैसिनेटिंग यानी प्रसन्न कर देने वाला, और इससे मिलता जुलता। तो फिर हमें सही लग रहा है स्पिरिट ऑफ अ पर्सन, और यही हमारा सही option spirit of a person यानी सोल। आगे चलते हैं सोलहवां number, choose the correct prefix of the word wanted. तो वांटेड का करेक्ट प्रीफिक्स हो जाएगा हमारा, अगर कहीं पे अनवांटेड मिल जाए तो वो बहुत सही है। तो यहाँ पे हमको मिल गया अनवांटेड, ये हमारा सही है अनवांटेड। वांटेड और अनवांटेड, एक फिल्म भी आई थी सलमान खान की वांटेड। चलो अब आगे चलते हैं सत्रहवां number, what do you mean by the word darkness. यहाँ पे spelling W A R D हो गई थोड़ा सा, तो डब्ल्यू ओ आर डी होना चाहिए था वहां पे। सो, चलो कोई बात नहीं। So what do you mean by the word darkness, यहाँ पे डार्कनेस शब्द से आप क्या समझते हैं? तो डार्कनेस यानी वैसे तो होता है अंधेरा, लेकिन इस कविता में डार्कनेस का मतलब है इग्नोरेंस, मतलब अज्ञान। इस कविता में डार्कनेस का मतलब है अज्ञान। आगे चलते हैं अठारहवां number, what is the message of the poem light the lamp of thy love, यानी इस कविता का मैसेज क्या है? तो पढ़ते हैं क्या है मैसेज। सबसे पहले चेक करते हैं ए नंबर पे क्या बोल रहा है कि darkness is the cause of all evil and unhappiness.
कि जो अंधेरा है या फिर अज्ञानता है वो सारी बुराइयों की जड़ है, सारी जो नाखुशी है उसकी जड़ है, ऐसा ऑप्शन ए बोल रहा है। ऑप्शन बी बोल रहा है light is the cause of all evil and unhappiness. तो ये भी गलत चीज़ बोल रहा है। ये इसमें बोल रहा है कि जो प्रकाश है, जो अब प्रकाश मतलब ज्ञान मान सकते हैं कि ज्ञान बुराइयों की जड़ है, ऐसा तो बिल्कुल भी गलत है। सी नंबर बोल रहा है कि knowledge is the cause of all evil and unhappiness. C number पे बोल रहा है कि जो ज्ञान है वो सारे बुराइयों की जड़ है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए ज़्यादा सही है, ऑप्शन बी और सी गलत है यहाँ पे। तो ऑप्शन ए एकदम सही है, darkness is the cause of all evil and unhappiness, यानी जो भी नाखुशी है, जो भी बुराइयां हैं उनके पीछे डार्कनेस यानी अंधेरा तो वैसे इसका है, लेकिन इस कविता में डार्कनेस का मतलब होता है अज्ञानता, और अज्ञानता ही आ, सारी बुराइयों की जड़ है। अब उन्नीस नंबर पे चलते हैं। उन्नीस नंबर बोल रहा है choose the correct antonym of the word evil. Evil का मतलब होता है बुराई, है ना। तो इसको हम अच्छाई देख लेते हैं, तो गुड इसका हो गया उल्टा, एंटोनिम विरोधी या विलोम, तो एविल का उल्टा हो गया गुड। फिर बीसवां नंबर चलते हैं, what do you mean by the word wondrous, यानी आश्चर्यचकित कर देने वाला। तो इसको अब यहाँ पे ऑप्शन चेक करते हैं। Option A spirit of a person यानी आत्मा, बी टेंशन यानी चिंताएं, वरीज यानी चिंताएं। ऑप्शन जो सी है फैसिनेटिंग, ये एकदम सही है, यानी मंत्रमुग्ध कर देने वाला या फिर आश्चर्यचकित कर देने वाला। सो वंडरस यानी fascinating. What do you mean by the word wondrous, तो इसका आंसर है फैसिनेटिंग, ऑप्शन सी। फिर इक्कीसवें नंबर पे चलते हैं, capable of making somebody feel great pleasure and admiration so that they give somebody something all their attention, give one word. यहाँ पे आ, ऐसी बात हो रही कि किसी को ऐसा मंत्रमुग्ध कर देने वाली फीलिंग देने को एक वर्ड में क्या बोलेंगे। तो यहाँ पे उसका अर्थ जो निकलेगा वो एक बार ग्लॉसरी चेक कर लेते हैं आपके बुक की। तो ग्लॉसरी में चेक करने के बाद मैं फाइंड कर पा रहा हूँ इसका अर्थ इंट्रेंसिंग। यहाँ पे जो चीज़ लिखी है capable of making somebody feel great pleasure, यानी किसी को बहुत अच्छा महसूस करवाने वाली जो फीलिंग है उस उसके लिए वन वर्ड जो है वो है इंट्रेंसिंग।
फिर अब आगे चलते हैं, ये सब चीज़ों के लिए आपको ग्लॉसरी चेक करनी पड़ेगी। बाईसवां नंबर है what is the senses compared to. यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि ये जो सेंसेस हैं, इंद्रियां हैं, इनको आ, इनकी तुलनाएं किससे करी गई हैं? तो इनकी तुलनाएं करी गई हैं लैंप से। तेईसवां नंबर है in this poem what should we pray for. इस कविता में हमें क्या प्रार्थना करनी चाहिए? सो, हमें प्रार्थना करनी चाहिए, ऑप्शन देख लेते हैं, to remove the darkness of knowledge, to remove the darkness of ignorance, to remove the darkness of love, to remove the darkness of desires. तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही है कि to remove the darkness of ignorance, यानी अज्ञानता का अंधकार को हटाने के लिए इस कविता में प्रार्थना करनी है हमें। अब चौबीसवां नंबर पे चलते हैं, what is the meaning of light. Light का अर्थ क्या है इस कविता में? तो लाइट का अर्थ है नॉलेज। बहुत इजी है, लाइट का अर्थ है यहाँ पे नॉलेज। पच्चीसवां number, what is the prefix of correct. Correct के पहले क्या जोड़ दें प्रीफिक्स, तो करेक्ट का इनकरेक्ट हो जाएगा प्रीफिक्स, बहुत इजी है। फिर छब्बीसवां नंबर है the human body supposed to be built out of clay, give one word. इसी में आंसर छुपा है कि हमारे जो मानव का शरीर है वो मिट्टी से बना हुआ है, तो क्ले पहले से इसमें हिंट दिया गया है। सो छब्बीसवें नंबर का जो आंसर है वो क्ले है। सत्ताईसवां नंबर है what is the antonym of light. Light का उल्टा क्या है? तो लाइट का उल्टा है डार्कनेस, अंधेरा। फिर choose the correct meaning of the word suited, है ना। सूटेड का करेक्ट मीनिंग यहाँ पे निकल के आएगा डार्केंड। सूटेड का मतलब होता है थोड़ी धूमिल सा कर देना, यानी उसको थोड़ी डार्क कर देना, धूमिल कर देना। तो यहाँ पे सूटेड का अर्थ क्या निकलेगा, डार्केंड। फिर उनतीसवां नंबर है what did the boy remember to do before going to bed. ये वर्कबुक के क्वेश्चन है, तो एक क्वेश्चन यहाँ से भी ले लेते हैं कि उसका काम क्या था, है ना। तो ये वर्कबुक में जाके अभी हमको चेक करना है। फिर थर्टीएथ नंबर एक बार चेक कर लेते हैं, वॉवेल का उल्टा, वॉवेल में प्रीफिक्स क्या जोड़ेंगे तो सेमी वॉवेल हो जाएगा इसका आंसर। और बचा तीस उनतीसवां नंबर, इसके लिए बस चेक कर रहे हैं।
तो जो उनतीसवां नंबर है उसका आंसर है कि he remembered to pray to God. भगवान से प्रार्थना करने के बाद ही वो आ, सोता था। तो ये रहे तीस क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो आ सकते हैं आपकी परीक्षा में। इनमें से दो या तीन नंबर के क्वेश्चन जरूर पूछेगा ऑब्जेक्टिव में।